नमस्कार, आप देख रहे हैं News nation, मैं हूं अनुराग दीक्षित। देश में कोरोना खौफनाक रफ्तार से बढ़ रहा है। देश भर में कोरोना संक्रमितों के आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं और अब तक यह आंकड़ा दो लाख छियासठ हजार के पार हो चुका है। हर 24 घंटे में 9000 से ज्यादा मामले आ रहे हैं। लेकिन जिस खबर ने आज पूरे देश को सावधान कर दिया वो है दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया का बड़ा बयान। मनीष सिसोदिया ने कोरोना पर हैरान करने वाला दावा किया। सिसोदिया ने कहा कि दिल्ली में Coronacase लगातार तेजी से बढ़ने वाले हैं और 31 जुलाई तक दिल्ली में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा साढ़े पांच लाख तक पहुंच सकता है। तो दो तस्वीरें हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं। ये दोनों तस्वीरें देश की राजधानी दिल्ली की हैं, लेकिन दिल्ली को लेकर जिस तरीके का दावा दिल्ली सरकार की तरफ से किया गया है वो वाकई चौंकाने वाला है, वो वाकई हर किसी को सतर्क करने वाला है। हमारा मकसद डराना नहीं है आपको, लेकिन इन आंकड़ों के बाद हर किसी का सतर्क रहना बेहद जरूरी है, क्योंकि अगले 50 दिन में देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना के 5 लाख अतिरिक्त मामले बढ़ सकते हैं। तो इस आंकड़े का, इस दावे का क्या कुछ मतलब है और कितनी सतर्कता और ज्यादा बढ़ानी जरूरी है, ये हम आपको बताएंगे। ग्राउंड जीरो से क्या कुछ स्थिति है वो हम आपको समझाएंगे। दिल्ली, मुंबई और जयपुर से हमारे जो तमाम संवाददाता हैं वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। दिल्ली से हमारे सहयोगी रविकांत लगातार इस खबर पर बने हुए हैं। मुंबई से विकास श्रीवास्तव लगातार पल पल की अपडेट हमारे साथ पहुंचा रहे हैं और जयपुर से हमारे सहयोगी लाल सिंह फौजदार भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप तीनों से हम ग्राउंड रियलिटी को समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं किस तरह दिल्ली के लिए सावधान करने वाली एक खबर आई है। जो दावा मनीष सिसोदिया ने किया है, उस दावे के मुताबिक दरअसल में स्थितियां क्या हैं ये हम आपको बता दें। क्या कुछ ये दावा है और इस दावे का मतलब क्या है ये आप जरा समझ लीजिए। आंकड़े के हिसाब से देखिए, सिर्फ हम पूरे देश की बात नहीं कर रहे हैं, देश की राजधानी दिल्ली की बात कर रहे हैं और यहां पर तीस तीस हजार मामले 15 जून तक हो सकते हैं। अगर 30 जून तक बात की जाए तो चौवालीस हजार मामले सामने आ सकते हैं। 1 लाख मामले 30 जून तक हो सकते हैं, माफ कीजिएगा। इसके साथ साथ अगर आ, आगे और आप बढ़ते हैं, 13 जुलाई तक 2 लाख मामले हो सकते हैं। 31 जुलाई तक यह आंकड़ा बढ़कर पांच लाख पचास हजार हो सकता है, यानी अगले 50 दिन में यह आंकड़ा बढ़कर साढ़े पांच लाख होने जा रहा है, जो आज मौजूदा स्थिति में तीस हजार के आसपास है, यानी अतिरिक्त पांच लाख बीस हजार मामले और ज्यादा बढ़ने वाले हैं। दिल्ली में कोरोना पर मनीष सिसोदिया का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि दिल्ली में 31 जुलाई तक साढ़े पांच लाख केस होंगे, 13 जुलाई तक दिल्ली में 2 लाख केस हो चुके होंगे और इस सब के मद्देनजर दिल्ली में अतिरिक्त अस्सी हजार बेड की जरूरत है। हालांकि केंद्र सरकार ने यह माना है अभी कि दिल्ली में कम्युनिटी स्प्रेड नहीं है, लेकिन मौजूदा स्थिति में दिल्ली में सिर्फ दस हजार के आसपास बेड है, अस्सी हजार बेड की जरूरत होगी। बड़ा सवाल यह कि सत्तर हजार बेड आएंगे कहां से।
पंद्रह जून तक चवालीस हजार केसेस होंगे और करीब 6,600 बेड्स की आवश्यकता होगी। 30 जून तक एक लाख केसेस पहुंच जाएंगे और पंद्रह हजार बेड्स की आवश्यकता होगी। 15 जुलाई तक करीब सवा दो लाख केसेस हो जाएंगे और तैंतीस हजार बेड्स की आवश्यकता होगी। 31 जुलाई तक करीब साढ़े पाँच लाख केस पहुंच जाएंगे दिल्ली में और उसके लिए करीब अस्सी हजार बेड्स की आवश्यकता होगी।
तो देखिए जरा 50 दिन में खतरा कितना बड़ा है दिल्ली वालों के लिए, ये आपने सुना मनीष सिसोदिया के इस बयान के जरिए। डराना मकसद नहीं है, मकसद यही है कि आप सतर्क रह सकें, जागरूक रह सकें। लेकिन तैयारी क्या कुछ हो रही है और तैयारी हो भी रही है या सिर्फ और सिर्फ सियासत हो रही है? रविकांत।
देखिए अनुराग, जब से दिल्ली सरकार ने ये जानकारी दी है उसके बाद से ही जितने भी स्वास्थ्य विभाग के बड़े अधिकारी हैं वो लगातार बैठक कर रहे हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्री ने ये जानकारी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को दी है और जो दो बड़े अधिकारी उस बैठक में मौजूद थे उनसे भी केंद्र सरकार लगातार लगातार बातचीत कर रही है और उसके बाद स्थिति का आकलन किया जा रहा है। इसके साथ ही आज सुबह ही मैंने दिल्ली बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनसे बातचीत की और उनका ये कहना है कि अब दिल्ली सरकार चाहे तो एमसीडी के जितने कम्युनिटी हॉल हैं उनको ले सकती है, वहाँ पर जो बेड का अरेंजमेंट है वो किया जाए। इसके अलावा जो बड़े इंडोर स्टेडियम हैं उनको भी देखा जा रहा है। इसके अलावा जितने भी मल्टीप्लेक्स हैं, मॉल हैं और इसके अलावा सुझाव भी आए गए हैं कि कई प्राइवेट जो होटल हैं उनको सीधे हॉस्पिटल से कनेक्ट किया जाए। तो इन तमाम विकल्पों पर चर्चा की जा रही है अनुराग, क्योंकि आने वाले दिनों में समय दिल्ली सरकार के पास बहुत कम है और संक्रमण बहुत तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में बेड की उपलब्धता को सुनिश्चित करना बहुत ज़रूरी है और केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर किस तरीके से दिल्ली की जनता के जान को बचाए, ये उनकी प्राथमिकता होनी चाहिए और उसी पर काम हो रहा है।
जी। जी रविकांत।
बावजूद इसके कि राजनीति भी हो रही है, लेकिन अब बेड की उपलब्धता को सुनिश्चित किया जाना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए तमाम विकल्प ओपन है। एमसीडी, भारत सरकार के जितने भी मंत्रालय हैं उनसे जुड़े हुए जितने गेस्ट हाउस हैं उनको भी देखा जा रहा है और वहां पर ये आने वाले 20-25 दिनों के अंदर इन तमाम बेड को अरेंज किया जाएगा।
जी। बिल्कुल, तो अतिरिक्त सत्तर हजार बेड कैसे जुटाए जाएं इसको लेकर मंथन की शुरुआत हो रही है। लेकिन बड़ा सवाल यह भी कि पांच लाख मामले और ज्यादा बढ़ सकते हैं। वैसे दिल्ली ही नहीं, मुंबई के लिए भी ये खबर सावधान करने वाली है, क्योंकि मुंबई में भी कोरोना के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। मुंबई में इस वक्त पचास हजार से ज्यादा मामले कोरोना के सामने आ चुके हैं। ये सिर्फ हम आपको मुंबई की तस्वीर दिखा रहे हैं, मुंबई के आंकड़े बता रहे हैं। पूरे महाराष्ट्र में जो आंकड़े हैं वो और ज्यादा डराने वाले हैं। मुंबई में किस तरीके की स्थिति है वो आप समझ सकते हैं इन आंकड़ों के जरिए कि मौजूदा स्थिति में मुंबई में पचास हजार आंकड़े हैं कोरोना के, जबकि दिल्ली में मामला भी तीस हजार है। लेकिन अगले पचास दिन में क्या कुछ स्थिति हो सकती है ये समझना बेहद जरूरी है। देखिए जरा, दिल्ली में तकरीबन तीस हजार कोरोना के मामले हैं इस वक्त। मुंबई में पचास हजार से ज्यादा कोरोना के मामले हैं इस वक्त। लेकिन आने वाले वक्त में ये जो आंकड़ा है ये बहुत तेजी से बढ़ रहा है, क्योंकि पूरे देश भर में कोरोना के जो मामले हैं 24 घंटे में वो तकरीबन 9 से दस हजार जुड़ते जा रहे हैं। लेकिन दिल्ली को लेकर जिस तरीके की आशंका मनीष सिसोदिया की तरफ से व्यक्त की गई है, इसका असर अगर मुंबई में भी इसी रफ्तार की तरफ से देखा जाता है तो यकीनन हर कोई दहशत में होगा, हर कोई सतर्क रहे, इस तरीके की उम्मीद जरूर की जानी चाहिए। विकास श्रीवास्तव हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ मुंबई से बने हुए हैं। विकास, दिल्ली के इन आंकड़ों से क्या वाकई महाराष्ट्र सरकार भी कुछ सबक ले रही है? क्या वास्तव में कुछ बैठकों का दौर शुरू हुआ है ताकि स्थिति को नियंत्रित किया जा सके और दिल्ली की तरह जो आंकड़े यहां पर बताए जा रहे हैं महाराष्ट्र में कम से कम ना हो?
अनुराग, देखिए, अगर आंकड़ों से सबसे ज़्यादा कोई परेशान रहा तो वो खुद महाराष्ट्र सरकार रही, क्योंकि यहाँ पर आंकड़ों को काबू करने में पूरी तरीके से यंत्रणा जो है वो फेल नजर आई और इसी यही नतीजा है कि मुंबई, अकेले मुंबई के आंकड़े जो है वो पचास हज़ार के आगे निकल चुके हैं। स्थिति कितनी भयावह है ये प्रशासन समझ चुका है, महाराष्ट्र सरकार समझ चुकी है और इसी वजह से अब आंकड़ों पर बहुत ज़्यादा गौर नहीं किया जा रहा। टेस्टिंग भी जो है वो कम कर दी गई है ताकि ज़्यादा अस्पतालों की जो है सुविधा वो जानते हैं कि उनके पास नहीं है और इसी वजह से टेस्टिंग कम कर दी गई है। जो असिम्टोमेटिक लोग हैं उनसे ये गुजारिश की गई है कि वो घरों में ही रहें, घरों में खुद को क्वारंटीन कर दें और इसी वजह से दिल्ली की तरह बेड्स की ज़रूरत, जो अस्सी हज़ार बेड दिल्ली में आवश्यकता बताई जा रही है, वैसी आवश्यकता मुंबई में नहीं पड़ी है, क्योंकि यहाँ पर असिम्टोमेटिक जो पेशेंट्स हैं उनको घरों में रखा जा रहा है, सिर्फ उनका इलाज चल रहा है जिनमें लक्षण है या फिर जिनमें कोरोना ने जगह बना ली है, कोरोना परेशान कर चुका है, ऐसे मरीजों का इलाज हो रहा है। लेकिन हम जैसा आए दिन देखते हैं कि सरकारी अस्पतालों से तस्वीरें आती हैं कि एक ही बेड पे दो दो मरीजों का इलाज हो रहा है, कहीं पर लाशों की ढेर के बीच में इलाज हो रहा है। इससे अंदाज़ा लगाना बेहद आसान है कि सरकारी यंत्रणा पूरी तरीके से फेल हो गई है और अब जो आस लगाए बैठे हैं प्र-, प्रशासन के लोग वो प्राइवेट अस्पतालों से है और इसी वजह से प्राइवेट अस्पतालों में अस्सी फीसदी बेड जो है अधिग्रहित करने के फरमान जारी किए गए हैं और इस समूचे काम पर निगरानी रखने के लिए पांच आईएएस अफसरों की नियुक्ति की गई है। तो इस किस्म से कदम उठाए गए हैं, लेकिन ये कदम इसलिए उठाए गए हैं ताकि जो आंकड़े हैं उनको नियंत्रित किया जा सके।
जी जी विकास, बिल्कुल।
अनुराग।
विकास, मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन उससे पहले हम जरा जयपुर का रुख करते हैं। लाल सिंह फौजदार हमारे सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं। लाल सिंह, राजस्थान के तो कई मॉडल ऐसे हैं जिनकी तारीफ भी हो रही है। भीलवाड़ा को देखा हमने, जयपुर की भी तारीफ की गई, लेकिन क्या वाकई हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इतना तैयार है राजस्थान का कि अगर आंकड़े राजस्थान में भी बढ़ते हैं आने वाले 40-50 दिन में तो उससे निपटा जा सके?
देखिए अनुराग, बिल्कुल आपने जो बात कही है मैं उसको कहूँगा, लेकिन उससे पहले ज़रा मैं इस बात पर चर्चा कर लेता हूँ आपसे कि जो ये बातें लगातार कही जा रही हैं कि पीक हमें देखना है अभी कोरोना का, पीक जून के लास्ट सप्ताह में या जुलाई के फर्स्ट वीक में आ सकता, उसकी कुछ झलक अब जयपुर में नज़र आने लगी है। आज एक ही परिवार के 26 लोग संक्रमित पाए गए हैं। ये वही तस्वीर है जो मैं बता दूं, उससे पहले ओमान से एक व्यक्ति रामगंज में आता है और वो अकेला 27 लोगों को संक्रमित करता है और एक लंबी चेन निकलती है राजस्थान में और जो धीरे धीरे राजस्थान में कम से कम चौदह जिलों में हॉट स्पॉट पैदा कर देती है। का एक महिला का कोरोना पॉजिटिव टेस्ट होता है, बाकी लोगों को होम क्वारंटाइन के लिए कहा जाता है, लेकिन कल जब उनकी रिपोर्ट आती है तो 26 लोग एक ही परिवार के, यानी कि टोटल हो गए 27, वो कोरोना पॉजिटिव पाए जाते हैं। देखो अनुराग, ये इसलिए खतरे की घंटी है कि अगर एक ही परिवार के 26 और 27 लोग कोरोना पॉजिटिव मिलेंगे तो हम कम्युनिटी कम्युनिटी स्प्रेड के जिस खतरे की बात कर रहे हैं, जिससे बचाव की लगातार सरकार कोशिश कर रही है, प्रशासन कोशिश कर रही है, वो तेजी से कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और वजह साफ है, फेज अनलॉक फेज जब वन जब से शुरू हुआ है तब से जो बाजारों की तस्वीरें सामने आ रही हैं, सोशल डिस्टेंसिंग कहीं नज़र नहीं आ रही है, सिर्फ सरकार की एडवाइजरी में और कागज़ के टुकड़ों में नज़र आ रही है।
जी।
मास्क पहनना लोग अनिवार्य नहीं समझ रहे हैं। अनुराग, आलम यह है कि कई बार तो तस्वीरों देख के हम खुद डर जाते हैं, लोग इस कदर सड़कों पर निकल रहे हैं कि जैसे मास्क पहन लिया तो कोरोना को हरा दिया, अब सब कुछ खोल दिया है तो कोरोना हमारा क्या बिगाड़ लेगा।
बिल्कुल।
ये भयावह तस्वीर है अनुराग, इससे बचना होगा, नहीं तो जो खतरा मैं आपको आगाह कर रहा हूँ, जब हम C M H O, C M H O Narottam Sharma से जब बात कर रहे थे हम 26 लोगों के संक्रमित मिलने के बाद, तो उन्होंने एक बड़ी तस्वीर हमें आगाह किया।
जी लाल सिंह,
उन्होंने कहा कि अब हमने प्राइवेट हॉस्पिटल को कह दिया है, कलेक्टर को पत्र लिख दिया है, सीएम तक को इस बात से अवगत करा दिया है कि अब प्राइवेट हॉस्पिटल को आगाह कर दिया जाए कि अगर वहाँ कोई कोरोना पॉजिटिव मिलता है तो उसको रेफर नहीं करें, क्योंकि आने वाले कल में तेजी से संक्रमण बढ़ेगा।
ठीक है,
लिहाजा सरकार के पास जितनी भी व्यवस्थाएं हैं वो अधूरी हैं, कम पड़ जाएंगी। ये तस्वीर कहीं ना कहीं आगाह करती है अनुराग हमें कि सावधान होना पड़ेगा, बेहद सतर्क होना पड़ेगा।
बिल्कुल। लेकिन लाल सिंह, जो बड़ा सवाल है वो ये भी है कि आने वाले वक्त से निपटने के लिए किस तरीके का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर राज्यों की तरफ से तैयार किया जा चुका है और क्या कुछ विजन है।
जी।
लेकिन आपको बता दें कि दिल्ली में कोरोना मुद्दे पर बीजेपी और आम आदमी पार्टी आमने सामने आ चुके हैं। आइए सुनाते हैं आपको क्या कुछ कहना है मीनाक्षी लेखी और संजय सिंह का।
दिल्ली वालों के लिए दिल्ली की सरकार ने कोई प्रबंध नहीं किया और Lockdown का समय था वो स, वो प्रबंधन का और उस समय को ठीक से आ, सब चीज़ों का आयोजन करने का, तो ना इन्होंने वेंटिलेटर्स के लिए काम किया, ना एक्स्ट्रा बेड्स के लिए काम किया और लगातार झूठी बातें लोगों के बीच कहते रहे। उनको पता रहा होगा कि पहले भी इस तरीके का सर्कुलर जो है वो क्वॉश हो चुका है हाईकोर्ट द्वारा और दोबारा से फटकार पड़ने वाली है। उसके रहते ये शुद्ध रूप से राजनीति कर रहे हैं। मैं ये नहीं मानती कि 2018 का जो ऑर्डर है, जो जजमेंट है कोर्ट का, उसका ज्ञान दिल्ली सरकार को नहीं है, बल्कि ये बताना चाहती हूँ कि उसका संज्ञान दिल्ली सरकार को है, ज्ञान भी है और जानबूझकर झूठी राजनीति करते हैं।
प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया था कि पूरे देश को मिलकर इस बीमारी से, इस महासंकट से निपटना है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है? इस महामारी के दौरान, इस महासंकट के दौरान एक ओछी राजनीति कर रही है। दिल्ली में इलाज के प्रबंधन से संबंधी एक फैसला अरविंद केजरीवाल जी ने लिया, भारतीय जनता पार्टी ने उस फैसले को बदलवा दिया, सिर्फ और सिर्फ अपनी राजनीति करने के चक्कर में। आज पूरी दिल्ली के लोगों का जीवन संकट में डाल दिया बीजेपी ने। अमित शाह कह रहे हैं कि पूरे देश के लोगों का इलाज तो करेंगे अरविंद केजरीवाल और अमित शाह करेंगे चुनाव की रैली। चौहत्तर हजार एलईडी लगाने की उनको फुर्सत है, उस पर पैसा खर्चा करने की फुर्सत उनको है। चुनाव की रैली में चुनाव कैसे जीतेंगे इस बात की चिंता है। केजरीवाल लड़ रहे हैं कोरोना से और भारतीय जनता पार्टी और अमित शाह लड़ रही है चुनाव।
तो दिल्ली से हमारे सहयोगी रविकांत हमारे साथ बने हुए हैं। रविकांत, उपराज्यपाल जो हैं दिल्ली के, उनको भी एक आज सर्वदलीय बैठक बुलानी थी। इस तरीके की बयानबाजियों के बीच क्या वाकई उम्मीद जगती है कि सहमति बन पाएगी, खासकर राजनीतिक सहमति?
देखिए, एलजी ने ये सर्वदलीय बैठक बुलाई भी और उसमें सभी पॉलिटिकल पार्टियों के नुमाइंदे उस बैठक में हिस्सा भी लिए, लेकिन एक आम सहमति इस बैठक के बाद भी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही अनुराग, क्योंकि एलजी ने जब से फैसला पलटा है दिल्ली सरकार का, दिल्ली सरकार ने जो फैसला लिया था कि अब जो है सिर्फ दिल्ली के लोगों का इलाज दिल्ली के अस्पतालों में होगा, उसको एलजी ने बदल दिया। उसके बाद से ही आम आदमी पार्टी तीखे हमला कर रही है और लगातार ये आरोप लगा रही है कि भारतीय जनता पार्टी चुनावी राजनीति में व्यस्त है, दिल्ली के लोगों का अहित वो चाहती है, इसलिए फैसले को पलटा गया।
जी।
दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी भी लगातार ये आरोप लगा रही है कि अरविंद केजरीवाल अपना इलाज करने के लिए तो वो बैंगलोर जाते हैं, लेकिन बाकी लोगों का इलाज कराने के लिए वो रोक लगा रहे हैं। ऐसी स्थिति में दोनों ही सरकारों के बीच में, दोनों ही पॉलिटिकल पार्टियों के बीच में आपसी कोऑर्डिनेशन कहीं से भी दिखाई नहीं दे रहा है। भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पर आरोप लगा रही है, कांग्रेस पार्टी कहीं बीच में नहीं है, वो विरोध करती हुई भी नहीं दिखाई दे रही है।
जी।
ऐसी स्थिति में सामंजस्य जो बनना चाहिए इस गंभीर बीमारी को लेकर, क्या उपाय होने चाहिए, कौन से स्थान खाली हैं उनको हम ले सकते हैं, एमसीडी के पास कितने जगह हैं, दिल्ली सरकार के पास कितने हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कहां-कहां जगह खाली है वो ले सकते हैं।
ठीक है,
इस पर कोई फिलहाल बातचीत नहीं हो रही है, सिर्फ एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं, जिसका मतलब बिल्कुल साफ है कि तैयारी लगभग ना के बराबर है और आने वाले दिनों में
तो अभी फिलहाल बयानबाजी हो रही है तब जबकि खतरा कहीं ज्यादा बड़ा है अगले 50 दिन में खासकर। लेकिन रविकांत, माफ कीजिएगा आपको रोक रहा हूं, जरा मुंबई का रुख करेंगे। विकास श्रीवास्तव, हमने देखा तस्वीरें मरीन ड्राइव की, जहां पर बड़ी संख्या में लोग अनलॉक वन के पहले दिन ही सड़कों पर उतर आए। राज्य सरकार जो करेगी वो तो करेगी, लेकिन क्या लोगों के बीच में जागरूकता, सतर्कता नजर आ रही है आपको, या फिर वो भी वक्त के साथ खत्म होती जा रही है, जो बहुत खतरनाक है, जानलेवा हो सकती है?
अनुराग, बिल्कुल देखिए, आपका आकलन उन तस्वीरों को देखने के बाद जो है कमोबेश यही आकलन मेरा भी है कि जब से अनलॉक वन शुरू हुआ है, जिसे कि महाराष्ट्र सरकार ने बिगिन अगेन का नाम दिया है, तब से मैं देख रहा हूं कि यहाँ पे लोगों में जो नियम कायदे कानून है उनको लेकर गंभीरता थोड़ी कम हुई है। मैं यहाँ पर सड़कों पर भी देखता हूँ कि जो लोग Lockdown के दरमियान मास्क लगा के घूम रहे थे, अनिवार्य समझ रहे थे, उनमें डर था कोरोना के लेके, अभी डर थोड़ा कम हो गया है। कई लोग ऐसे दिख जाते हैं जिनको मास्क ज़रूरी नहीं लगता। इसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों की भी लगातार मुंबई में धज्जियां उड़ती दिख रही हैं। मुंबई में बेस्ट बस चालू हो गई हैं, जब वो बस स्टॉप पर आती हैं तो उसको पकड़ने के लिए किस तरीके से लोग झुंड बनाकर एक साथ चढ़ने की कोशिश करते हैं, ये बताता है कि कोरोना को भूल चुके हैं, उस डर को वो साथ भूल चुके हैं और अब रोज़मर्रा के जीवन में आने की कोशिश कर रहे हैं तो सारे नियम ताक पर रख दिए जा रहे हैं।
जी।
तो कहीं ना कहीं जो नियम कायदे कानून को सख्ती से पालन करना जरूरी था, उसकी अनदेखी हो रही है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कोरोना के स्प्रेड को अगर और ना रोका, रोकना है तो नियमों का पालन उसी तरीके से होता रहा जैसे Lockdown के दरमियान होता रहा था।
बिल्कुल। जी।
जी अनुराग।
बिल्कुल, ये सतर्कता बेहद जरूरी है। लेकिन लाल सिंह फौजदार, जो मैं आपसे शुरुआत में पूछना चाह रहा था, अगले एक महीने, अगले दो महीने के लिए राजस्थान सरकार की तरफ से क्या कोई तैयारी की जा रही है कि अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया जा सके, अतिरिक्त बेड की व्यवस्था कैसे की जाएगी, कैसे वो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होगा?
हाँ देखिए, बिल्कुल अनुराग, मैंने पहले आपको तस्वीर बताई थी किस तरह के हालात बनते जा रहे हैं अनलॉक फेज वन में। लिहाजा सरकार को इस बात की चिंता है और सरकार को भी कहीं ना कहीं इस बात का ध्यान जरूर है कि जो हालात बन रहे हैं वो बेकाबू हुए तो हम शायद संभाल नहीं पाएंगे। लिहाजा राजस्थान सरकार दो स्तर पर काम कर रही है अनुराग। एक तो जांच का दायरा तेजी से बढ़ी है, अभी तक राजस्थान के 33 जिलों में से 16 जिलों में जांच शुरू हो गई है और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कहना है कि हम जल्दी ही सभी 33 जिलों में जांच की सुविधा कर देंगे। इसके साथ साथ ही एक विशेष अभियान राजस्थान सरकार जागरूकता का चलाने जा रही है कि लोगों को कोरोना के प्रति जागरूक करना है कि कैसे सरकार के एडवाइजरी का पालन करें, कैसे आपको जान है और जहान है के मकसद को पाना है। कहीं ऐसा नहीं हो कि जहान के चक्कर में जान के लाले पड़ जाएं और जान को बचाने के चक्कर में जहान ही ना रहे। अगर हम जान है और जहान है के लक्ष्य को लेकर चलना है तो हमें पूरी तरह से अवेयर होना। इसी को लेकर राजस्थान सरकार एक सप्ताह लगातार विशेष अभियान चलाएगी पूरे राजस्थान में लोगों को कोरोना के प्रति अवेयर करने के लिए। इसके साथ ही लगातार यहाँ पर जो जयपुर की हम बात कर लेते हैं तो आर यू एच एस में अच्छी व्यवस्थाएं की जा रही हैं और राजस्थान सरकार ने एक विशेष फोकस किया है क्वारंटीन पर। क्वारंटीन सेंटर इस हद तक बनाया है कि मान लो हालात बिगड़ते हैं तो लोगों को पहली जो प्राथमिकता है कि लोग तुरंत क्वारंटीन किए जा सके, उनको बेड मिल सके, इसके लिए पहले ही राजस्थान सरकार ने तमाम व्यवस्थाएं कर रखी हैं। हालांकि अभी हालात ऐसे नहीं बने हैं, चूंकि सरकार ने अपनी रणनीति बदलते हुए होम क्वारंटीन पर भी फोकस किया है। लिहाजा आज भी हम बात करें तो राजस्थान में सबसे अधिक लोग होम क्वारंटीन किए गए, इसके बाद क्वारंटीन सेंटर में भेजा जा रहा है और लगातार जो सैंपलिंग हो रही है अनुराग वो कई स्तर पर हो रही है। जिनके लक्षण हैं उनको अलग छांटा जा रहा है, जिनके लक्षण नहीं है उनको अलग छांटा जा रहा है। इसके बाद स्क्रीनिंग लगातार जारी है।
जो कंटेनमेंट जोन है वहाँ पर विशेष फोकस किया जा रहा है। वहाँ सरकार कोशिश कर रही है कि यहाँ एडवाइजरी का पालन हो, सोशल डिस्टेंसिंग की पालना हो। इसके साथ ही वो इलाके जहाँ कम खतरा है वहाँ कंटेनमेंट जोन से लोग वहाँ ना आए, इसका भी ध्यान रखा जा रहा है। यानी कि सरकार को कहीं ना कहीं आगाह है, इस बात का ध्यान है कि आने वाले कल में हालात बिगड़ सकते हैं, तो लिहाजा उनको कंट्रोल करने के लिए सरकार त्रिस्तरीय व्यवस्था पर अपनी पकड़ बनाए हुए है। लेकिन अनुराग, फिर मैं एक बार जरूर दोहराऊंगा जो पहले दोहराया था कि हम सिर्फ ये सोचें कि सरकार के दम पर इस जंग को जीत लेंगे, संभव नहीं है।
जी।
जब तक लोग अवेयर नहीं होंगे, हर व्यक्ति जागरूक नहीं होगा कोरोना के प्रति, तब तक एक जंग जीतना आसान नहीं होगा। सरकार के दम पर और प्रशासन के दम पर जंग जीतने का अगर हम सपना देख रहे हैं तो उसको हमें समझना होगा कि ये जंग तभी मैं जीत सकता हूं जब मैं खुद अवेयर रहूं।
यकीनन जागरूकता बेहद जरूरी है, सतर्कता बेहद जरूरी है, क्योंकि कोरोना को अगर हराना है तो हर नागरिक को एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पर अपनी भूमिका निभानी होगी। लेकिन अब तक का कोरोना का सफर किस तरीके का रहा है, अब तक के आंकड़े किस तरीके के रहे हैं और उसके आधार पर क्या कुछ सबक लेने की जरूरत है, यह भी हम एक बार जरा दिखा देते हैं अपने दर्शकों को कि हिंदुस्तान में इस वक्त तक की तस्वीर क्या है। देखिए जरा छब्बीस मई तक के आंकड़े हम आपको बता रहे हैं। इकतालीस फीसदी जो रिकवरी रेट था वो था इकतीस मई तक, ये बढ़कर सैंतालीस फीसदी हो चुका है। पांच जून तक ये बढ़कर अड़तालीस फीसदी हो चुका है, यानी लगभग लगभग आधे जो मरीज हैं कोरोना के मुल्क में वो ठीक हो रहे हैं। और 9 जून आज तक का जो रिकवरी रेट है वो तकरीबन 48 फीसदी से ज्यादा का है, जबकि 26 मई में ये 41 फीसदी था। यानी बढ़ते वक्त के साथ ये राहत की बात है, ये आंकड़े राहत देते हैं कि देश में जो रिकवरी रेट है वो बढ़ता जा रहा है, वो बढ़कर 41% से 48 फीसदी हो चुका है। लेकिन इन सब के बीच जरा स्थिति आप दिल्ली की समझने की कोशिश कीजिए, जो दिल्ली सरकार की तरफ से मनीष सिसोदिया ने कहा है 15 जून को चौवालीस हजार मामले अकेले दिल्ली में होने जा रहे हैं, इस तरीके के आकलन है। 30 जून को यह आंकड़ा बढ़कर 1 लाख हो सकता है, यानी 15 दिन में ही जो आंकड़े हैं वो तकरीबन 55,000 बढ़ जाएंगे अकेले दिल्ली में। 13 जुलाई तक यह आंकड़ा बढ़कर 2 लाख पहुंच जाएगा, जबकि 31 जुलाई तक यह आंकड़ा बढ़कर 5,50,000 होने जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि अगले 50 दिन कितने ज्यादा चुनौती भरे हैं, और ये चुनौती सिर्फ दिल्ली के लिए नहीं है, ये चुनौती पूरे देश के लिए है। अकेले दिल्ली अगर इस आंकड़े तक पहुंचती है तो रूस जो अभी तीसरे नंबर पर है दुनिया में, उसको पीछे छोड़ने वाली है। आप समझ सकते हैं कि खतरा कितना ज्यादा बड़ा है, लिहाजा जरूरत सतर्कता की है। लेकिन इन सब के बीच रविकांत, जो रिकवरी रेट का आंकड़ा हम देख रहे हैं इकतालीस फीसदी से बढ़कर अड़तालीस फीसदी हो चुका है, एक राहत जरूर देता है।
बिल्कुल अनुराग, यही एक राहत की बात है कि जो डेथ है वो बहुत कम हो रही है और रिकवरी रेट जो है भारत का बहुत अच्छा है। लेकिन संक्रमण के जो मामले हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। जैसा कि आपने खुद ने बताया कि रूस में जितने संक्रमित मरीज़ हैं, अकेले दिल्ली उसका बराबरी कर लेगी आने वाले 30 से 40 दिनों में। ये बहुत ख़राब स्थिति है। अगर इसी हिसाब से पूरे देश में ये पैंडमिक बहुत तेज़ी से इसका संक्रमण बढ़ता है, हालांकि एक्सपर्ट इसको मना कर रहे हैं क्योंकि केंद्र सरकार ने भी ये बताया है कि 10 से 12 शहर ऐसे हैं भारत में जहां पर संक्रमण बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है।
जी।
अगर सिर्फ इन 10-12 शहरों का आकलन करें तो यहाँ पर स्थिति बहुत ज़्यादा खराब होने वाली है और उसको लेकर अलग से प्लानिंग होनी चाहिए।
बिल्कुल जी, बिल्कुल रविकांत, माफ कीजिएगा मैं आपको रोक रहा हूं। इस वक्त की एक बड़ी खबर आ रही है, ज्योतिरादित्य सिंधिया कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं।
और बताया ये भी जा रहा है।
इस वक्त की बड़ी खबर, ज्योतिरादित्य सिंधिया कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके मद्देनजर दिल्ली के मैक्स हॉस्पिटल में ज्योतिरादित्य सिंधिया को भर्ती किया गया है। बुखार और गले में खराश की शिकायत के बाद उन्हें भर्ती किया गया है। दरअसल में दो दिन से ज्योतिरादित्य सिंधिया बीमार हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया की मां की तबीयत भी खराब बताई जा रही है और जो जानकारी मिल रही है शुरुआती, उसके मुताबिक ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनकी मां दोनों को ही दिल्ली के मैक्स हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर। तो लगातार सतर्क रहने की जरूरत है, जागरूक रहने की जरूरत है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का जुड़ने के लिए और हर अपडेट साझा करने के लिए। रुक रहे हैं यहाँ पर कुछ देर के लिए, आप बने रहिए News nation के साथ।